हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani total gas की, और यहाँ पर देखें तो चार परसेंट के आसपास की गिरावट के साथ बंद रहा, लेकिन परफेक्ट डोजी, ज़रा देखिए परफेक्ट डोजी यहाँ पर बनी है। तो क्या ये तूफान से पहले की शांति है? लग रहा है ऐसा। तेज़ी कब तक आ सकती है वो भी हम देखेंगे। पहले तो देखें इसका ओपनिंग प्राइस और इसका क्लोजिंग प्राइस बिल्कुल सेम, पचास चालीस पैसे के आसपास का डिफरेंट है। तो परफेक्ट डोजी बनी है आज के दिन यहाँ पर, और यहाँ पर जो है तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। सबसे पहली बात, आज का लो और आज का हाई, इसको आप कंसीडर कर सकते हैं। अगर इस हाई को ब्रेक कर कर ऊपर निकलता है तो तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। अगर इस आज के लो को अगर ये ब्रेक करता है तो थोड़ा सा नीचे जाने की संभावना हो सकती है। लेकिन उससे भी पहले मार्केट की अगर हम बात कर ले, निफ्टी के ऊपर आज जो है अगर चाहो तो आप नीचे कमेंट जरूर करें, इसके ऊपर हम जो है डिटेल में वीडियो भी बनाएंगे। अब ज़रा निफ्टी को देखें, डेली चार्ट है इसका। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी आज की क्लोजिंग जो है बाईस हज़ार और पचपन के आसपास है, तो बाईस हज़ार और दो सौ पच्चीस या फिर दो सौ पचास इस लेवल को जब तक अगर ये बाजार अगर क्लोज कर, इसके ऊपर क्रॉस कर दे, वहाँ पर क्लोजिंग दे दे, तो जो है वापस से तेज़ी की संभावना हो सकती है बाजार के अंदर, और उसका इफेक्ट adani total gas के ऊपर पड़ सकता है। और अगर आपने देखा होगा, फिर उसके बारे में हम चर्चा करके इसका इफेक्ट पड़ सकता है। पहले तो आप ज़रा निफ्टी को यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। इसके अंदर जो है हायर हाई और हायर लो की सिचुएशन इस तरीके से बनी हुई है। नीचे में अगर देखें तो जिस लेवल के ऊपर आज जाए कि इक्कीस हज़ार आठ सौ सत्तर, इक्कीस हज़ार आठ सौ पचास, ये एक अच्छा खासा सपोर्ट है। जब तक इसके ऊपर है तब तक तेज़ी की संभावना हो सकती है। अगर इस लो को तोड़ा नीचे के सपोर्ट को, तो थोड़ी सी करेक्शन की संभावना हो सकती है। बिकॉज कि अगर आप देखें कि यहाँ पर जो है ये हायर हाई और ये हायर लो की अभी सिचुएशन बनी हुई है, तो ये जो लो बना था उस लो को अगर ये ब्रेक न करे तब तक जो है बात एक मतलब कि बढ़िया रह सकती है, अदरवाइज थोड़ा सा करेक्शन या फिर कंसोलिडेशन हो सकता है। लेकिन अगर यहाँ से ये तेज़ी आती है तो ये जो इसने हाई बनाया था उसको भी क्रॉस कर सकता है। तो बाईस हज़ार दो सौ पच्चीस या फिर दो सौ पचास वो लेवल अगर क्रॉस कर दे तो अच्छा रह सकता है। तो ये हमने बाज़ार की बात की। अब यहाँ पर देखें, समझने की बात है कि बाज़ार का इफेक्ट भी इसके ऊपर जो है पड़ सकता है। कभी-कभी न्यूज़ का इफेक्ट पड़ सकता है, कभी बाज़ार का इफेक्ट पड़ सकता है। और पिछली बार पड़ा भी, जब बाज़ार के अंदर गिरावट आई सबको पता है कि ये नीचे आया। जब बाज़ार के अंदर रिकवरी आई इसके अंदर भी रिकवरी आई, फिर वो जो न्यूज़ आई थी उस वजह से जो है आज के दिन इसके अंदर थोड़ी सी गिरावट आई। तो अगर निफ्टी की बात करें तो वो लेवल अगर क्रॉस कर दे तो इसके अंदर भी तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो जो हमने चर्चा की कि इसके अंदर तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है, अगर मार्केट निफ्टी बाईस हज़ार दो सौ पच्चीस को क्रॉस कर दे तो इसके अंदर भी एक जो है अच्छी तेज़ी की संभावना हो सकती है और ब्रेकआउट दे सकता है, जो कि तकरीबन अभी ब्रेकआउट का लेवल हज़ार रुपये के आसपास का दिख रहा है, क्योंकि वहाँ पर पहले इसने कई बार जो है सपोर्ट लिया था, अब उसको तोड़कर नीचे आया है। पहले तो आज के कारोबार की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर इसको आप डिलीवरी वॉल्यूम इसका देख सकते हैं, तकरीबन दस लाख के आसपास का रहा।
पिछले दिनों के मुकाबले अगर देखें तो थोड़ी सी यहाँ पर जो है वॉल्यूम के अंदर कमी दिख रही है। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे पंद्रह मिनट का चार्ट आज के दिन हुआ गया, ज़रा देखें अभी भी स्ट्रेंथ इसके अंदर दिख रही है। नीचे ये पहली कैंडल देखिए पंद्रह मिनट की, पहले ही पंद्रह मिनट के अंदर अंदर ही ये नीचे नौ सौ बारह रुपये के आसपास आया, उसके बाद सीधी रिकवरी आई नौ सौ छियासठ रुपये के आसपास गया। तो मतलब कि यहाँ पर ये शो हो रहा है कि ये जो है नीचे अभी नहीं जाना चाहता, तो बाजार का साथ रहता है तो अभी भी तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। और ये यहाँ पर आखिर में जो ये गिरावट आई, हो सकता है कि ये इंट्राडे प्लेयर्स ने की हो, मतलब कि उन्होंने बेच दिए हो, इस वजह से ये हुआ होगा, लेकिन ज़्यादा गिरावट नहीं आई। थोड़ा सा जो है यहाँ पर ये कैंडल एक रेड कैंडल यहाँ पर दिख रही है। वीकली चार्ट के ऊपर देखें तो यहाँ पर अभी तो आज पहला दिन है, इसलिए जो डेली कैंडल है वैसे ही कैंडल यहाँ पर दिख रही है। इसके अंदर भी अगर आप देखेंगे तो ये जो गिरावट थी ऊपर से लेकर, एक्चुअली इसको गिरावट ही कहेंगे क्योंकि वीकली चार्ट है, काफ़ी लंबा चार्ट है। यहाँ पर एक तो ये डोजी कैंडल बनी थी और उसका भी अगर देखें तो हमने चर्चा की थी कि इस हाई को अगर ब्रेक करता है तो इसके अंदर तेज़ी आ सकती है, लेकिन इसने ये लो को जो है ब्रेक किया नीचे में, इसलिए ये करेक्शन आया। तो टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकता है। लेकिन वापस से जो है पिछले हफ्ते ये एक अच्छी खासी कैंडल बनी, हैंगिंग मैन कैंडल, इसकी वजह से भी ऐसा लग रहा है कि तेज़ी की पॉसिबिलिटी हो सकती है। अब इसका भी ये हाई क्रॉस करना ज़रूरी है, क्लोजिंग प्राइस और हाई प्राइस जो कि हज़ार रुपये से लेकर एक हज़ार बीस के आसपास है। अभी इसका जो है दो वो बड़ी मूविंग एवरेज इसमें लगाते हैं तो ये मूविंग एवरेज भी जो है काफ़ी यूजफुल रह सकती है। जैसे कि तीन हफ्ते पहले ये जब डोजी कैंडल बनी थी ग्रीन कलर की, यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कि 200 वीक का जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर बिल्कुल वहीं से जो है ये वापस लौटा है और अच्छी खासी यहाँ से लेकर यहाँ तक कि इसके अंदर ये गिरावट आई। कई लोगों ने यहाँ पर हमने चर, तब चर्चा भी की थी कि प्रॉफिट बुकिंग भी की होगी, पूरी नहीं पार्शल प्रॉफिट बुकिंग, इससे भी जो है काफ़ी जो है फ़ायदा हो सकता है। वापस से कई लोगों ने नीचे में खरीद लिया होगा और इससे जो है जो बाइंग कॉस्ट होती है वो जो है कम हो सकती है। पूरा जो देखिए थोड़ा थोड़ा करके खरीदना और थोड़ा थोड़ा करके बेचना वो काफ़ी यूजफुल स्ट्रेटजी रह सकती है। थोड़ा सा बेचते हैं उसके बाद शेयर भाग भी जाता है तो भी जो पड़े हुए शेयर होते हैं उसके अंदर फ़ायदा हो सकता है। शेयर अगर नीचे आता है तब जो बेचे हुए शेयर है वो वापस से खरीदना है तो खरीद सकते हैं। वैसे ही खरीदने में भी जो है थोड़ा थोड़ा करके खरीदते हैं, अगर खरीदना है तो, तो वो भी जो है एक अच्छी स्ट्रेटजी रह सकती है। अब आगे देखते हैं डेली चार्ट के ऊपर, तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे जैसे कि ये 200 दिनों का मूविंग एवरेज, हमने चर्चा की यहाँ पर काफ़ी बार यहाँ से लेकर यहाँ तक काफ़ी दिन हो गए थे सपोर्ट ले रहा था, इसी वजह से इस सपोर्ट को अब तोड़ा और अब ऊपर जाने में थोड़ी सी दिक्कत इसको हो सकती है। तो अगर मार्केट का साथ रहता है, वो मार्केट निफ्टी अभी जो है उसका अपना जो रजिस्टेंस जो मुझे दिखता है वो अगर ये पार कर लेता है तो इसके अंदर भी इस लेवल को क्रॉस कर सकता है। उसके बाद वापस से तेज़ी के अंदर एक जो है इसका एक मतलब कि एंट्री हो सकती है। कम से कम पहले तो शॉर्ट टर्म की बात करें तो ये ग्यारह सौ रुपये तक के लेवल को तो वहाँ तक तो जा ही सकता है। और अब की बार क्या पता कि इसको इसके भी ऊपर अगर ये क्रॉस कर दे तो फिर और तेज़ी आने की संभावना हो सकती है। आगे देखते हैं बुलिंजर बैंड को, इसके अंदर क्या चेंजेस हुए हैं, हर दिन इसके अंदर चेंजेस होते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं। इन तीनों ही लाइन जो है काफ़ी यूजफुल रह सकती है। जैसे कि आप आज आपने देखा इसकी जो निचली लाइन है बिल्कुल वहीं पर इसने सपोर्ट लिया, वहाँ से अच्छा खासा रिकवरी दी इसने, एक बाउंस बैक आया, नौ सौ छियासठ तक गया ये। और शुक्रवार को भी जो है इसका जो मिडल लाइन है वहाँ पर इसने रजिस्टेंस फेस किया था। तो जैसे कि अभी ये जो है इसकी मिडल लाइन को क्रॉस कर दे तो ये ऊपरी लाइन है वहाँ तक जा सकता है, जो कि अभी ग्यारह सौ रुपये के आसपास है। अब आगे देखें एम एस सी डी को, इसके अंदर थोड़ी सी जो है स्ट्रेंथ के अंदर कमी दिख रही है। सवेरे जो है ये गुलाबी कलर का बार था आज का, अभी ये रेड कलर का बन चुका है क्योंकि एक परसेंट के आसपास की ज़्यादा गिरावट आई है। तब जो है सवेरे तीन सवा तीन परसेंट के आसपास की गिरावट थी।
लेकिन अभी भी जो है यहाँ पर जूम कर कर देखें तो कल के मुकाबले जैसा ही बार जो है यहाँ पर बना है, बड़ा बार नहीं बना है। और सवेरे भी हमने चर्चा की थी कि ये जो ब्लू कलर की लाइन है ये अभी थोड़ी सी नीचे कर्व ले रही है, तो अगर कुछ लेवल्स को पार कर दे तो अच्छा रह सकता है। जैसे कि सवेरे भी हमने चर्चा की थी कि 980 970 के आसपास एटलीस्ट क्लोजिंग दे दे थोड़ा ऊपर तो ज़्यादा बेहतर रह सकता है, लेकिन थोड़ी सी नीचे क्लोजिंग दी है इसने। रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स आरएसआई को देखें तो 42 के आसपास पहुंच चुका है। तो यहाँ पर भी एक जो है इसके ऊपर भी हमारी डेली नज़र रहती है कि अगर यहाँ पर जो इसने लो बनाया था साढ़े आठ सौ रुपये के आसपास, अगर गिरावट बाई चांस किसी भी रीजन से आती है तो ये वापस से तीस के आसपास पहुंच सकता है, तो वापस से इसके अंदर बाउंस बैक देने की वहाँ से संभावना हो सकती है। फिलहाल अभी ऐसे कुछ आसार नहीं दिख रहे हैं। निफ्टी जब तक जो है मार्केट स्टेबल है तब तक इसके अंदर फिलहाल ज़्यादा करेक्शन की संभावना कम दिख रही है। साथ साथ ये जो है ट्रेंड लाइन यहाँ पर जो है बनाई है, ड्रॉ की है, तो इसका ब्रेकआउट जो है अब कल के दिन की बात करें, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन अभी नीचे आ रही है, तो 970 975 के आसपास इसके ऊपर इसका जो है ब्रेकआउट हो सकता है। वहाँ पर ये क्लोजिंग दे दे तो ये पहला संकेत हो सकता है। उसके बाद जो है हज़ार एक हज़ार बीस का लेवल भी क्रॉस करने की संभावना इसकी हो सकती है। तो इस लेवल के ऊपर कल हमारी नज़र रहेगी। और अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। और कल के अगर ट्रेडिंग रेंज की बात करें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि नीचे में जो है 925 और ऊपर में जो है 980 रुपये के आसपास की एक ट्रेडिंग रेंज रह सकती है। 980 को पार करता है तो अब इसके अंदर और तेज़ी भी आने की संभावना रह सकती है। और ये जो आज डोजी कैंडल बनी है इसका मतलब ये नहीं कि मतलब कि तुरंत ही तेज़ी आ सकती है, लेकिन हाँ थोड़ा सा टाइम लग सकता है। लेकिन अगर कुछ लेवल्स को पार कर दे, बाजार का साथ रहे, जैसे कि हमने चर्चा की, तो तेज़ी की संभावना यहाँ पर अभी डेफिनेटली दिख रही है, मतलब कि हो सकती है। तो नौ सौ सैंतालीस का प्राइस है, इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस की समरी ले लेते हैं। तो यहाँ नीचे में पहला सपोर्ट जो दिख रहा है नौ सौ पच्चीस रुपये के आसपास का, उसके बाद देखें तो नौ सौ रुपये से लेकर नौ सौ दस रुपये का जोन, ये पूरा का पूरा जोन, और उसके नीचे देखें तो आठ सौ अस्सी से लेकर आठ सौ पचहत्तर रुपये के आसपास का, ये इसके जो है अभी नज़दीकी सपोर्ट दिख रहे हैं। रजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर पहला रजिस्टेंस जो है डेफिनेटली 975 या 970 रुपये के आसपास का दिख रहा है। उसके बाद देखें तो 1000 का लेवल और उसके बाद देखें तो 1000 और 20 का जोन, तो ये अभी जो है इसके नज़दीकी रजिस्टेंस दिख रहे हैं। और ये हम बात करें शॉर्ट टर्म की, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म के अंदर हाँ इसके अंदर वॉलेटिलिटी रह सकती है, बाजार का असर अब इसके ऊपर पड़ सकता है, यहाँ पर ऐसा लग रहा है। साथ साथ आप हमारे दूसरे वीडियोज़ को भी ज़रूर देखा करें। और आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.